हलो अव्रीवन, वेलकम डू दिस चैनल, आइम सीए स्रतू, आज का वीडियो है विदानता लिमिटेड पे, विदानता लिमिटेड के शेर में आज अराउंड वन परसिन की तेजी आई है, अच्छा ट्रेडिड वॉल्लिम आज हमें इस टॉक में देखने को मिला है, विदान क्वार्टर में कौन सी डेट रिपेमिंट्स ड्यू है, यह जानेंगे हम इस वीडियो में, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने कल यानि की 5 जुलाई 2023 को डिविडेंड की है, कंपनी डिविडेंड डिकलेर करेगी 8 जुलाई 2023 को, यह पहल हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड विडानता की सबसीडिरी कंपनी है, विडानता हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड में अराउंड 64.92% का स्टेक होल करती है, लास्ट फिनाइंशल येर में यानि की फिनाइंशल येर 23 में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने 4 डिविडेंड पे किये थे, टोटल 75.5 रूपीज के डिविडेंड लास्ट फिनेंशल यर में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की तरफ से आये थे और इन डिविडेंड से वेदानता लिमिटेड को टोटल केश आउट फ्लो हुआ था, अराउंड 20,711 करोड का सबसे बड़ा बेनिफीशर हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के डिविडेंड की वेदानता लिमिटेड है वेदानता की होल्डिंग कंपनी वेदानता रिसोर्स लिमिटेड की कुछ डेट रिपेमेंट भी डियू है जुलाई 21, 2023 को अराउंड 69.4 मिलियन डॉलर की डेट रिपेमेंट वेदानता रिसोर्स लिमिटेड की डियू है ये न्यूज आई है ब्लूमबग की तरफ से करन्ट क्वार्टर में यानि की बिट्वीन जुलाई 21 और सेप्टेंबर 11 वेदानता रिसोर्स लिमिटेड की अरॉण 152.2 मिलियन डॉलर की कूपन रिपेमेंट डू है इंडियन रुपी में अगर हम इसको कनवर्ट करें तो 1250 करोड की रिपेमेंट्स लाइन डॉप हैं वेदानता रिसोर्स लिमिटेड की करन्ट क्वार्टर में तो Vedanta Limited earn करेगी around 4937 करोड and Hindustan Zink Limited अगर Saturday को low dividend declare करती है suppose 5 रूपीज का dividend declare करती है तो Vedanta को मिलेगा around 1371 करोड जो की Vedanta की parent company की debt obligations को meet करने के लिए sufficient है तो Vedanta की तरफ से भी एक dividend जरूर आ सकता है यह हमें पता लगता है इन company के dividend trends को देखे last financial year में भी company ने यानि कि Hindustan Zink Limited ने आज साथ 2022 को एक dividend declare किया था 21 रूपीज पर शेयर के हिसाब से उसके बाद Vedanta Limited ने 19 जुलाई 2022 को एक dividend declare किया था 19.5 रूपीज पर शेयर के हिसाब से तो जब भी Hindustan Zink Limited की तरफ से dividend आता है तो Vedanta की तरफ से भी dividend जरूर आता है बिकॉस Vedanta के dividend का major portion जाता है Vedanta की holding company Vedanta Resources Limited को बट अभी Vedanta Limited की तरफ से कोई भी dividend की news नहीं आई है जैसे ही news आएगी हम आपको अपडेट जरूर कर देंगे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे आइस का वीडियो अगर अच्छा लगाओ तो प्लीज इससे जाए से आदा लाइक करिए ताकि हमें motivation मिले और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे थैंक यू